आज हम बात करने जा रहे हैं जो एनसीएल एग्ज़ाम होने वाला है H E M M operator का, उसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ट्रैफिक रूल से। ट्रैफिक रूल से वन लाइनर क्वेश्चन है। इसमें लगभग हम हंड्रेड क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। ऐसे ही आपको पेपर में देखने को क्वेश्चन मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है, ये डायग्राम क्या इंगित करता है? रुकिए। दो नंबर क्वेश्चन है, बाएँ मुड़ना जरूरी है। ये डायग्राम बाएँ मुड़ना अनिवार्य है। तीन नंबर क्वेश्चन है, रास्ता दीजिए। ये डायग्राम यह इंगित करता है कि रास्ता दीजिए। चार नंबर क्वेश्चन है कि एक तरफा रास्ता है। आप देख सकते हैं कि ये बीच में क्रॉस है, आने वाले रास्ते पर क्रॉस है और जाने वाले रास्ते पर क्रॉस नहीं है, इसलिए एक तरफा रास्ता है। पाँच नंबर क्वेश्चन है, यू मोड़ निषेध है, मतलब यू टर्न नहीं ले सकते हैं आप, ऐसे डायग्राम जो इंगित करता है। छः नंबर क्वेश्चन है, पैदल यात्री शपथ, मतलब ये जेब्रा क्रॉसिंग है जहाँ पर ट्रैफिक रूल्स रहते हैं, ट्रैफिक सिग्नल के बगल में रहता है, वहाँ से आप क्रॉस रोड कर सकते हैं आसानी से। सात नंबर क्वेश्चन, दाएँ ओर वाहन खड़ा करना स्वीकृत है, मतलब आप दाएँ ही ओर वाहन खड़ा पार्किंग में कर सकते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है, दाएँ मुड़ना निषेध है। ये डायग्राम ये इंगित करता है कि दाएँ मुड़ना निषेध है। नौ नंबर क्वेश्चन ये इंगित करता है कि आगे सकरा पुल है। आप देख सकते हैं कि इधर से रोड चौड़ा है, नीचे से साइड, जब भी हम ऐसा डायग्राम देखेंगे तो हमेशा नीचे से देखेंगे। हमारा हमारा रोड एकदम से चौड़ा है और जाके सडनली एकदम पतला हो गया है, फिर चौड़ा हो गया है, तो ऐसे जगह पर हमारा पुल है। दस नंबर क्वेश्चन है, ये बेड के साथ क्रॉस लगा हुआ है, ये चिन्ह क्या इंगित करता है? अस्पताल है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ये प्लस का चिन्ह लगा हुआ है, ये इंगित क्या करता है? प्राथमिक चिकित्सालय चौकी है। बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन क्या इंगित करता है? आराम करने की जगह है। आप देख सकते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन, गति सीमा पर अंकुश समाप्ति। अगर ये चिन्ह आपको कहीं भी दिखे तो ओवर ओवर ब्रिज पर ये चिन्ह हमेशा लगाया जाता है। ओवर ब्रिज के नीचे साइड में, जहाँ पर जैसे ओवर ब्रिज पर हम चलते हैं तो ओवर ब्रिज पर चलते चलते ज़्यादा स्पीड ना चले ताकि हमको दुर्घटना हो सके, क्योंकि यहाँ एक लिमिट रहता है कि आप थर्टी पर किलोमीटर के हिसाब से प्रति घंटे के हिसाब से आप चल सकते हैं। जैसे आप ओवर ब्रिज के नीचे चले जाते हैं तो ये चिन्ह वहाँ पर इंगित होता है कि आपकी जो प्रतिबंध लगाया गया था स्पीड का, वो प्रतिबंध बंद हटा दिया गया है, आप कितना भी स्पीड पे चल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, चौदह नंबर, आगे रास्ता तंग है, मतलब कि इधर से आप देख सकते हैं कि रास्ता चौड़ा है और सडनली जाके रास्ता पतला हो गया, तो आगे रास्ता सकरा है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, ओवरटेकिंग निषेध है। डायग्राम से आप ये देख सकते हैं कि ओवरटेकिंग करना मना है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, क्रॉस रोड है, आगे मतलब चौराहा है। सत्रह नंबर क्वेश्चन करता है आगे जाना मना है। ऐसे डायग्राम आपको देखने को मिलेगा एनसीएल के एग्जाम में। अठारह नंबर क्वेश्चन है, बाएँ बाईं ओर सड़क है। ऐसे आपको जब भी डायग्राम मिले तो बाईं ओर सड़क है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, हार्न बजाना जरूरी है। ऐसे जगह पर जहाँ पर स्कूल वगैरह रहता है वहाँ पर आपको हार्न बजाना बहुत अनिवार्य रहता है। बीस नंबर क्वेश्चन है, दाएँ मुड़ना आवश्यक है। ऐसे कहीं भी अगर चिन्ह रहे तो आपको राइट मुड़ना अनिवार्य है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, वाहन खड़ा करना मना है। ऐसे जगह पर जहाँ पर वाहन खड़ा करना या पार्किंग खड़ा करने का जगह नहीं है, उस जगह पर यह चिन्ह इंगित लगाया जाता है कि वाहन खड़ा करना मना है। बीस नंबर, बाईस नंबर क्वेश्चन है, हार्न निषेध है। हार्न बजाना वहाँ पर निषेध रहता है जहाँ पर हॉस्पिटल वगैरह हो, वहाँ पर आप हार्न नहीं बजा सकते। तेईस नंबर क्वेश्चन है, मोटर गाड़ियों के लिए प्र, प्रवेश निषेध है। आप देख सकते हैं कि बीच में क्रॉस लगा हुआ है एक बाइक और कार के साथ में, तो आप गाड़ी कार या बाइक लगा नहीं चला सकते रास्ते पर जिस पर ये लगा होगा प्रतिबंध। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, बैलगाड़ी निषेध है। ऐसे जगह पर जहाँ पर फ्लाईओवर रहता है उस वहाँ पर आप बैलगाड़ी नहीं चला सकते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, पैदल यात्री पैदल यात्री फ्लाईओवर पर भी अलाउड नहीं होता है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, बाएं मुड़ना अनिवार्य है, बाएं मुड़ना वर्जित है, सॉरी, ये आप हमेशा लेफ्ट हैंड साइड नहीं मुड़ सकते अगर ऐसा आपका क्रॉस लगा होगा तो। पचास सत्रह सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन में आपको रेड में और पचास में कोई भी संख्या लिखी हो तो आप इससे ज़्यादा पचास की प्रति घंटा के हिसाब से, किलोमीटर के हिसाब से आप नहीं चला सकते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, ऐसे वाहन के लिए प्रवेश निषेध जिनकी चौड़ाई दो मीटर से अधिक है। मतलब कहीं भी पुल में आपके अगर गाड़ी तीन मीटर चौड़ी है तो अगर पुल की चौड़ाई आपको दो मीटर है तो उस जगह पर आप अपनी गाड़ी नहीं पार कर सकते हैं, इसलिए उस जगह पर आपको ये चिन्ह इंगित किया जाता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, ऐसे वाहन वाहनों के लिए प्रवेश निषेध जिसमें ऊंचाई 3.5 मीटर से अधिक है। अगर आपकी गाड़ी चार मीटर ऊंची है तो आप कहीं भी पुल में या ब्रिज में पार नहीं कर सकते हैं, उस जगह पर यह चिन्ह इंगित किया जाता है।
तीस नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये चिन्ह यह इंगित करता है कि ठहरना एवं रुकना मना है। ये चिन्ह वहाँ उस जगह पर लगाया जाता है जंगल वगैरह में, जहाँ पर जानवर हमेशा मूवमेंट में रहते हैं, ताकि कोई भी जानवर अगर हम वहाँ खड़े होते हैं तो कोई जानवर हमें नुकसान न पहुँचाए। इक्कीस, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, केवल आगे बढ़िए। ऐसे चिन्ह अगर कहीं भी आपको दिखता है तो आप आगे जा सकते हैं। बत्तीस नंबर ये चिन्ह ये इंगित करता है कि आगे बढ़ना या बाएँ मुड़ना अनिवार्य है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस नंबर क्वेश्चन ये इंगित करता है कि बाएँ ओर चलाना अनिवार्य है, आप बाएँ ओर ही जाएँ। चौंतीस नंबर क्वेश्चन, चौंतीस नंबर क्वेश्चन ये इंगित करता है कि दाएँ हाथ को घुमाव है, मतलब आप राइट हैंड साइड पर घुमाव है, टर्न है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन बाएँ हाथ को घुमाव है, मतलब कि आपको लेफ्ट हैंड साइड पर घुमावदार रोड है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, दाएँ ओर हेयर पिन वेंड है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन बाएँ ओर हेयर पिन वेंड है। अड़तीस नंबर आप क्वेश्चन देख के वन लाइनर है, आप आसानी से ऐसे ही आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दाएँ ओर उल्टा मुहाव मोड़ है। उनतालीस नंबर क्वेश्चन बाएँ ओर उल्टा मुहाव मोड़ है। चालीस नंबर क्वेश्चन दाएँ तरफ रास्ता है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, ये डायग्राम ये इंगित करता है आगे मुख्य सड़क है। बयालीस नंबर आगे घूमिए, मतलब आपको एक आगे चौराहा है। तिरालीस नंबर, तिरालीस नंबर क्वेश्चन, ये जो भी आपको डायग्राम मिलेगा मतलब आगे खतरनाक गड्ढा है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, गार्ड रेलवे क्रॉसिंग है। अगर कहीं भी ऐसा चिन्ह आपको मिलता है तो आपको अगर दो पट्टी वाला जगह मिलता है तो आपको समझ लीजिए कि 200 मीटर पर आपको गार्ड रेलवे क्रॉसिंग है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, बाएं ओर वाई ट्रांजैक्शन है, मतलब का आपका वाई शेप का एक रोड है आगे। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, दाएँ बाएँ और एक वाई तरफ का एक रास्ता है। सत्ताईस, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, एक वाई रोड है आपका। अड़तालीस नंबर, आगे जाना या दाएँ मुड़ना अनिवार्य है। उनचास नंबर, उनचास ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रास्ता फिसल भारी है, ऐसे जगह पर जहाँ पर आपकी दलदल हो या चिकनी मिट्टी हो या चिकनी रास्ती हो, रास्ता हो, उस जगह पर लगाया जाता है ताकि आप आसानी से जा सके और कोई भी दुर्घटना ना हो।
पचास नंबर क्वेश्चन ये इंगित करता है कि बजरी पीढ़ी हुई, मतलब कि आपको बहुत सारे गड्ढे हो, छोटे कंकड़ वगैरह हो, उस जगह पर, ऐसे जगह पर ये लगाया जाता है। साइकिल क्रॉसिंग मतलब ऐसे जहाँ पर लगा हो आप साइकिल वहाँ क्रॉस कर सकते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन है, रास्ते पर पशु होने की आशंका, मतलब कि ऐसे जगह पर जहाँ पर मार्केट वगैरह हो उस जगह पर आपको धीमे चलना है ताकि वहाँ पर पशु वगैरह का मूवमेंट कंटिन्यू बना रहता है। तिरपन नंबर क्वेश्चन, आगे स्कूल है, ऐसे अगर चिन्ह आपको इंगित करता है तो आगे स्कूल है, आपको फ्रिक्वेंटली जाना है। चौवन नंबर, चौवन नंबर ये क्वेश्चन करता है कि आदमी आगे कार्य कर रहा है, ऐसे जगह पर लगा हुआ है तो आगे रोड में कार्य चल रहा है। पचपन नंबर क्वेश्चन, चट्टान गिर रही है, ऐसे क्वेश्चन अगर आपको कहीं भी मिलेगा तो आगे चट्टान में कोई भी पत्थर वगैरह लुढ़क सकता है, ऐसे जगह पर आपको सतर्क रहना है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, तीव्र चढ़ाई है, आगे ऐसे चिन्ह हमें उस जगह पर मिलते हैं पहाड़ी इलाके में जहाँ पर अचानक से आपको चढ़ाई मिल सकता है, तो आप पहले ही से सतर्क रहें। संतावन नंबर क्वेश्चन है, तीव्र ढलान, ऐसे जगह पर जहाँ पर पहाड़ी वगैरह में अचानक से ढलान हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, आगे का रास्ता चौड़ा है, ऐसा आपको अगर चिन्ह कहीं भी इंगित मिले तो नीचे से देखिए एकदम सडनली चौड़ा हो गया है। अगला क्वेश्चन, बीच में अंतराल है, ऐसे जगह पर ये चिन्ह ये इंगित करता है कि आप कहीं भी इसके बीच में पेड़ पौधे देखेंगे, रोड के बीच में लगा रहता है और बीच में डिवाइडर रहता है, ताकि हम ये रास्ता से अगर जा रहे हैं तो हमको इस साइड जाना है, राइट साइड जाना है, तो यहाँ से हम टर्न होके इस साइड में जा सकते हैं आसानी से, उस जगह पर इसका उपयोग किया जाता है। साठ नंबर क्वेश्चन है, ऊंची नीची सड़क है, ऐसे आपको अगर कहीं भी चिन्ह इंगित मिले तो आप समझ जाइएगा कि उबड़ी खाबड़ी सड़क है। ये आपको साठ न क्वेश्चन था, वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। अगर और भी वीडियो का क्वेश्चन देखना है तो आपको पार्ट टू में मिलेगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। एनसीएल की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वन लाइनर।